Hello guys, welcome back to my channel. And आज हम हमारा जो makeup class है वो स्टार्ट कर रहे हैं। तो पहले तो आपको अगर मेकअप सीखना है, सही में सीखना है, तो ये कंटिन्यू कीजिए। मैं इतना अच्छा सिखाऊंगी आपको कि आपको आ ही जाए। तो चलो आज हम जो स्टार्ट करते हैं वो है हमारे फेस के पार्ट्स, जो मैंने आपको कल बताया था कि हमारा जो पहला दिन होगा उसमें मैं आपको फेस के पार्ट्स सिखाऊंगी। तो आप समझते होंगे कि फेस के पार्ट क्या है, ये नोज है, माउथ है, ये सब है। नहीं, मेकअप जब हम करते हैं तब उसके जो पॉइंट्स है जो हमको याद रखने हैं उसके नाम, तो वो जो है वो डिफरेंट है। तो चलिए हम मैं आपको दिखाती हूँ। तो पहला जो हमारा पॉइंट है तो वो हमको क्या देखना है, जो भी हमारा फेस है उसकी हेयर लाइन। तो ये देखिए, ये जो होती है ना वो हमारी होती है हेयर लाइन। तो हम जब मेकअप करते हैं तो क्या करते हैं कि ये पहले तो हम ये हेयर लाइन देखते हैं, कैसे भी हो सकती है ना, डिफरेंट डिफरेंट, तो उस पर ध्यान देना होता है मेकअप करने से करने मेकअप करते वक्त इस पे ध्यान देना होता है कि ये हेयर लाइन है वो सही है कि नहीं, अगर नहीं है तो हमें थोड़ी वो सही करनी है। वो कैसे करनी है वो तो हम ट्यूटोरियल वगैरह करेंगे, डीप सिखाऊंगी तब सिखाऊंगी। तो हमारा पहला जो पॉइंट है वो क्या है, हेयर लाइन। पहला जो पॉइंट है वो हेयर लाइन। अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट क्या है, फॉरहेड। ये जो है हमारा फॉरहेड, पहले क्या था हेयर लाइन, दूसरा क्या है फॉरहेड। तो ये जो फॉरहेड है किसी का बड़ा होगा, किसी का स्मॉल होगा, हेयर लाइन से नजदीक होगा, किसी का हेयर लाइन से दूर होगा, है ना, किसी का ब्रॉड होगा। तो इस पे ध्यान देना है। पहले हमें क्या ध्यान देना है, हेयर लाइन और second point hair forehead, hair line forehead. अब हमारा जो थर्ड पार्ट आता है वो क्या है, टेम्पल पॉइंट। मालूम है ना, ये जो फॉरहेड है वो स्ट्रेट तो होता नहीं है, ओके, यहाँ पे हर एक को पॉइंट होता है, तो वो कितना अप है, कितना डाउन है, कितना स्ट्रेट है, तो ये जो हमारा पार्ट होता है वो है टेम्पल पॉइंट। तो हमें इस पे ध्यान देना है, ओके। टेम्पल पॉइंट तीन हुआ, पहला हेयर लाइन, फिर फॉरहेड, फिर थर्ड टेम्पल पॉइंट। अब हम फोर्थ, फोर्थ क्या है, आई सॉकेट। ये जो है ना आईब्रोज की नीचे का पार्ट, ये क्या होता है, किसी का बड़ा होता है, किसी का स्मॉल होता है, और आ, किसी का एकदम ऊंचा होता है, किसी का डाउन होता है। तो ये जो आई सॉकेट है उसको देखना है। चार हुआ, क्या था पहला, Hairline, forehead, temple point, eye socket. अब हम बात करते हैं नोज की। तो नोज में दो याद रखने हैं, okay, nose bridge, nose point. किसी का ब्रिज ब्रॉड होगा, किसी का एकदम पतला होगा, स्मॉल थिन होगा, तो इस पे ध्यान देना है क्योंकि हर एक के नोज के शेप अलग होते हैं। ओके, तो क्या ध्यान देना है, नोज ब्रिज, और ये जो होता है वो क्या है, नोज टिप, है ना, टिप भी हर एक की अलग होती है, राइट, आप ध्यान देखना देना। तो ये सब पार्ट है। ओके, चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हमारा जो, जो नेक्स्ट पार्ट है वो कहाँ जाएगा, चीक। तो ये जाएगा चीक बोन। ओके, तो ये जो होता है ना, ये जो, तो किसी का अप होता है, किसी का थोड़ा डाउन, तो किसी का ब्रॉड, किसी का अंदर, किसी का बाहर, तो ये जो है वो है चीक बोन। तो ये कहाँ है, इसको ध्यान देना है। ओके, तो ये जो पार्ट है इसको ध्यान देके हमें मेकअप करना है। चलो अब हम आते हैं लिप पे। तो ये जो है ना, इसको बोलते हैं लिप स्प्राउट, इसको बोलते हैं lip line. Okay, lip sprout, lip line, ये जो है लिप लाइन। अब ऊपर के होठ में ये जो शेप होता है, ओके, ये जो शेप होता है, तो शेप जो होता है, तो यहाँ पे जो होता है लाइन, उसको बोलते हैं क्लिफ्ट, क्लिफ्ट। अब कहाँ आते हैं, यहाँ पे। तो ये जो है वो जॉ लाइन, जॉ लाइन, ओके, ये जॉ लाइन हमारी यहाँ पे जो, अ, आप करोगे तो जो पार्ट होता है, ये हमारी एक जॉ लाइन है, जॉ लाइन और चिन। तो ये जो है वो चिन। तो इतने पार्ट्स अगर आप याद रखोगे पहले तो आपको मेकअप करने में आगे बहुत ही अच्छा रहेगा। कहाँ कहाँ ध्यान देना है वो ये सब पार्ट्स से आपको समझ में आ जाएगा। ओके, तो एक रिवीजन कर लेते हैं। Hair line, forehead, temple point, eye socket, nose bridge, nose tip, cheekbone, lip sprout, lip line, cleft, jaw line and chin. और आप आज इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा और ये सब जो है वो पार्ट उसको आप याद रखिएगा। ओके, अगर आप ये मेरा क्लास ले रहे हैं तो प्लीज मुझे नीचे कमेंट में भी बताइए। तो इससे क्या होता है कि मुझे भी एक लगता है कि नहीं यार कोई सीख रहा है, मैं ये कर रही हूँ तो, राइट। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक। चलिए मिलते हैं हम कल नेक्स्ट क्लास में। आज ये हमारा डे वन था, तो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट कल।
Okay, और कल हम समझेंगे आगे। तो कल हम क्या करेंगे कि हम फेस टाइप सीखेंगे। ओके, चलो तो मिलते हैं कल। Thank you so much for watching. आप मेकअप सीखिए, बस यही मेरा एक वही है कि आप मेकअप सीखे और खुद से मेकअप करें। Thank you so much.